नमस्कार and welcome you all world affairs. मैं हूं प्रशांत धवन। Now Israel और हमास की जो वॉर है ये लगातार फैलती जा रही है। कई कंट्रीज हैं इस पर प्रतिक्रिया दे रहे हैं, कई कंट्रीज हैं जिन्होंने इसराइल के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस तोड़ दिए हैं इस वॉर की वजह से। और अब रिसेंटली हमने ये देखा है कि यमन में जो हूथी रिबेल्स है ये अब मिसाइल लॉन्च भी करना स्टार्ट कर रहे हैं अगेंस्ट इसराइल। हालांकि यूएसए ने इनको रोक दिया, रास्ते में ही इनके मिसाइल इंटरसेप्ट कर दिए, मगर अपने आप में ये चिंता की बात है कि यमन के हूती रिबेल्स अब ये कूद चुके हैं वॉर में और ये लोग क्लेम कर रहे हैं कि ये लोग लगातार अटैक्स करते रहेंगे इसराइल पर। और देखिए इस डेवलपमेंट से ना इवेंचुअली ईरान की जो एंट्री है इस बड़ी वॉर में ये होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। नाउ एक बार वर्ल्ड मैप पे ना प्रॉपरली आपको समझा देता हूं कि यमन है कहां पर, इसकी मिलिट्री पावर क्या है और यमन के लोग इसराइल पे अटैक क्यों करेंगे। यहाँ पे बाय the way आप देख पाओगे ये आपको दिख जाएगा इसराइल और ये गाजा पट्टी है। गाजा पट्टी पर इसराइल आज के समय एक मिलिट्री ऑपरेशन कर रहा है और यमन करीब आई मीन आप अगर वैसे नापोगे तो 1800 2000 किलोमीटर दूर आपको मिलेगा यमन। यमन की जो आबादी है ये 3 करोड़ 30 लाख के आसपास की है और यमन की जो कैपिटल है यहाँ पे आपको दिख जाएगी सना। Now issue देखो ये है कि यमन में अभी के लिए जो प्रॉपर गवर्नमेंट है, जिसको इंडिया मानता है, यूएस मानता है, दुनिया के ज़्यादातर कंट्रीज उस गवर्नमेंट को मानते हैं, उन्हें अपने ही कंट्री पर कंट्रोल नहीं है। यमन का बहुत सारा हिस्सा रिबेल्स ने कब्जा रखा है, मतलब आप कह लीजिए बागी लोग हैं, वो चाहते हैं कि वो लोग करंट गवर्नमेंट को हटा दे और खुद पूरी कंट्री को गवर्न करें। इन लोगों को कहा जाता है हूथी रिबेल्स। ऑलराइट, इनके बारे में आपने खूब सुना होगा कि हूती रिबेल्स यमन में कई इलाकों को कब्जा चुके हैं। हूती रिबेल्स ने सऊदी अरेबिया को अटैक कर दिया, हूती रिबेल्स ने यूएई को अटैक कर दिया। और अगर मैं आपको मैप में अभी दिखाऊं कि हूती रिबेल्स ने यमन का कितना हिस्सा कब्जा रखा है, ये जो भी मेजर शहर है ना यमन के, ये आज के समय हूती रिबेल्स के कंट्रोल में है। एक बड़ी आबादी है यमन की, ये हूती रिबेल्स वाले इलाके में रहती है और ये जो हूती रिबेल्स हैं इन्हें सपोर्ट करता है ईरान। देखिए ईरान का प्लान ये है कि यमन में कंप्लीटली एक प्रो ईरान गवर्नमेंट ये एस्टैब्लिश कर दे ताकि कल को सऊदी अरेबिया पे ये और प्रेशर बिल्ड कर पाए। और यमन के जो हूती रिबेल्स हैं ये बहुत ज़्यादा एंटी इसराइल भी हैं। हूती रिबेल्स ने कई बार ये भी कहा है कि जो काम अब ये कर रहे हैं इसराइल को अटैक करना, ये सऊदी अरेबिया को करना चाहिए, जॉर्डन को करना चाहिए, बाकी देशों को करना चाहिए। बट सिंस ये कंट्रीज यूएस के प्रेशर के अंडर हैं, ये लोग ऐसा कर नहीं रहे, तो ये लोग खुद डायरेक्टली जो हूती रिबेल्स हैं यमन में, ये खुद अब मिसाइल लॉन्च करना स्टार्ट कर रहे हैं अगेंस्ट इसराइल। और एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि यूएसए के हिसाब से जो हूती रिबेल्स हैं इन्होंने पिछले महीने की शुरुआत में एक बार को इसराइल पे अटैक करने की कोशिश करी थी, मगर रास्ते में ही रेड सी में, यहाँ पे आप देख पाओगे ये रेड सी है, यहाँ पे यूएस नेवी की एक शिप मौजूद थी। उनके पास इंटरसेप्टर मिसाइल्स होते हैं जो रास्ते में ही इनकमिंग मिसाइल्स को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। तो हूती रिबेल्स ने आज से कुछ हफ्ते पहले जब इसराइल को अटैक करने की कोशिश करी थी, तब उस वक्त यूएस की शिप ने बहुत ही आसानी से हूती रिबेल्स के मिसाइल्स को डिस्ट्रॉय कर दिया था। बट अभी रिसेंटली क्या हो रहा है, पहली बार इसराइल ने कहा है कि हमें खुद अपने फाइटर जेट्स यूज करने पड़े और जो हमारा नया एरो मिसाइल डिफेंस सिस्टम है, ये इस पर्टिकुलर केस में आयरन डोम ने काम नहीं किया। Arrow missile defence system Israel का और ज़्यादा एडवांस लेवल का आप कह सकते हैं। इस मिसाइल डिफेंस सिस्टम ने जो हूती रिबेल से आता हुआ ये जो मिसाइल है इसको शूट डाउन कर दिया ताकि इसराइल पर कोई भी अटैक ना हो पाए। नाउ अगर यहाँ पे आपका क्वेश्चन ये है कि इसके आगे क्या होगा, कि ठीक है हूती रिबेल जो हैं इन्होंने इसराइल पे अटैक करने की कोशिश करी, फेल कर गए दूसरी बार भी, तो अब इसराइल क्या करेगा? देखिए इसराइल हूती रिबेल्स के पास जा रहा है और लिटरली इनसे ये पूछ रहा है, हाँ जी क्या प्रॉब्लम है। यहाँ पे आप देख पाओगे लिटरली इस पर एक ट्वीट आज के समय आ रही है इजरायली मीडिया से कि आईडीएफ इजराइल डिफेंस फोर्सेस ने एक फुटेज रिलीज करी है इजरायली नेवी की। ये अपने मिसाइल बोट्स के साथ रेड सी क्रॉस करके ईरान बैक्ड जो हूती रिबेल्स हैं जिन्होंने अटैक किया था इसराइल पर, उनके बिल्कुल पास पहुंच रहे हैं और लिटरली वहां पे जाकर ये हूती रिबेल्स को पहले तो मारेंगे और उसके बाद पूछेंगे हाँ जी क्या प्रॉब्लम है आप। अब तो अगेन मैं मजाक में यहाँ पे कह रहा हूँ, बट यहाँ पे आप देख पाओगे ये जो वीडियो है ये रिलीज करी है इसराइल ने। ये ships most probably Houthi rebels पर हैवी डैमेज करेंगी और इससे देखिए वॉर ओवरऑल फैल सकती है। वॉर फैलेगी कैसे? क्योंकि हूती रिबेल्स को ओवर द ईयर्स खड़ा करने में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल रहा है ईरान, रशिया और कुछ हद तक चाइना का। चाइना का रोल मैं कहूँगा इतना डोमिनेंट नहीं रहा, मगर रशिया और ईरान का बड़ा रोल है। बहुत सारी इनकी इन्वेस्टमेंट्स गई हैं हूती रिबेल्स को खड़ा करने में। नहीं तो आप इमेजिन करके देखिए, सऊदी अरेबिया यूएसए का एक एलाइड कंट्री है, ओमान भी आप कह सकते हैं यूएसए ने बहुत ज़्यादा फ्रेंडली है। यमन में प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए ईरान और रशियन फोर्सेस ने बहुत सारा पैसा खर्चा, इंश्योर किया कि यहाँ पर एक ग्रुप खड़ा हो हूती रिबेल्स जो कल को सऊदी अरेबिया को अटैक करे, यूएई को अटैक करे, टाइम आने पर इसराइल को भी अटैक करे। तो अभी देखिए कल को जब इसराइल हूती रिबेल्स को अटैक करने के लिए आएगा, पॉसिबिलिटी है कि ईरान की जो बाकी प्रॉक्सीज हैं लेबनान में या फिर ईरान खुद अपने आप में, ये एक्टिव हो सकते हैं। क्योंकि देखो साफ साफ दिख रहा है मिडल ईस्ट इस वक्त वर्ज पे है ऑफ अ मेजर क्राइसिस। जब इनिशियली आपको याद होगा हमास का अटैक हुआ था इसराइल पर, मैंने आपको कह दिया था इसराइल इसके बाद जो करने वाला है ना, ये कोई रूटीन कार्रवाई नहीं होगी कि हाँ इसराइल की एयरफोर्स गई, गाजा पे बॉम्बिंग कर दी, फिर मामला ठंडा पड़ गया। नहीं, जो हम देख रहे हैं ये हिस्टोरिकल है।
मिडल ईस्ट में जो बॉर्डर्स हैं ये रीड्रॉ होंगी, मेजर चेंजेस आने वाले हैं इन द फ्यूचर। और देखना यही होगा कि क्या ईरान इन्वॉल्व होगा इस सब में या नहीं डायरेक्टली, क्योंकि हूती रिबेल्स ने अपनी तरफ से ये कह दिया है कि जब तक इसराइल का जो ऑपरेशन है गाजा पर, जो ये मिलिट्री आप कह लीजिए इन्वेजन कर रहे हैं, ये जब तक रुकेगी नहीं, ये लोग अटैक नहीं रोकने वाले अपनी साइड से। और इसराइल ने भी ये बात क्लियर कर दी है कि सीज फायर नहीं होगा। मैं आपको ये बता दूं अगेन, अगर आप सोच रहे हैं कि सडनली न्यूज़ आ गई है कि सीज फायर हो गया है, वॉर रुक गई है, नहीं, this is something very unique. ये ऐसा जियोपॉलिटिकल इवेंट कई दशकों में एक बार आता है। तो प्रॉब्लम देखिए यहाँ पर यही है ना, इसराइल अपनी तरफ से रुकेगा गाजा पे अटैक करने से, ना हूती रिबेल्स मोस्ट प्रॉब्ली रुकने वाले हैं। तो इसलिए देखो कॉन्फ्लिक्ट बढ़ेगी। और एक देखिए पॉसिबिलिटी ये भी है कि सऊदी अरेबिया की जो मिलिट्री है, मैं आपको बता रहा हूं आने वाले समय में आप देखोगे, याद रखना, सऊदी अरेबिया की जो मिलिट्री है ना, ये यूएस के प्रेशर में आकर हूती रिबेल्स के अगेंस्ट एक बड़ा एक्शन ले सकती है। This can very much happen. Saudi Arabia पे इस वक्त हैवी प्रेशर है, यूएस मिलिट्री यहाँ पे इन्वॉल्व है, इसराइल की जो नेवी है, नौसेना, वो वैसे ही यहाँ पर पहुंच रही है। तो something big is about to happen. Almost आप कह लीजिए एक ट्रिगर तैयार हो चुका है, बस देखना होगा कि एक बड़ा स्टेप कौन सा कंट्री लेगा। और ऑब्वियसली यहाँ पे आपका एक क्वेश्चन ये भी हो सकता है, चलो ठीक है, अभी हूती रिबेल ने ट्राई किया इसराइल पे अटैक करने का, दोनों बार फेल हो गए, मगर इनके जो मिसाइल है इसराइल का कुछ बिगाड़ भी पाएंगे? आई I mean mean, जैसे हमास के रॉकेट्स होते हैं, क्या वैसे ही इनके रॉकेट्स हैं? नहीं, अगेन नहीं। हूती रिबेल्स को जो मिसाइल टेक्नोलॉजी है ये काफ़ी बार ईरान ने प्रोवाइड करी है। यहाँ पे आप देख पाओगे ये वीडियो, ये वीडियो हूती रिबेल्स ने ही रिलीज करी है। और यहाँ पे आप देख पाओगे इस टाइप के मिसाइल्स ये लोग लॉन्च कर रहे हैं इसराइल के अगेंस्ट। यहाँ पे आप देख पाओगे ये प्रॉपर मिसाइल है, ये कोई रॉकेट नहीं है कि बस कैजुअली लॉन्च कर दिया। This is a proper missile. Israel पे अगर ये हिट होता तो काफ़ी नुकसान हो सकता था। और आप देखोगे ये लोग रॉकेट लॉन्च करने के बाद यही चला रहे थे कि इसराइल को बर्बाद कर दो, इसराइल को डिस्ट्रॉय कर दो। तो इन लोगों की तरफ से ये इस टाइप के जो ये मिसाइल्स हैं लॉन्च करते रहेंगे। और साथ में ये कुछ ड्रोन्स भी इन्होंने लॉन्च किए थे। ड्रोन्स भी आप देखोगे हालांकि हल्की क्वालिटी के हैं बट डैमेज कर सकते हैं, यहाँ पे आप देख पाएंगे। तो इस टाइप के अटैक्स देखिए इसराइल पर ना सिर्फ गाजा से और जगह से भी होंगे। इधर यमन का फ्लैग और फिलिस्तीन का फ्लैग लगा रखा है, ये कंफ्यूज मत हो जाना, ये फिलिस्तीन का फ्लैग लगाया तो ये फिलिस्तीन नहीं है, ये यमन से अटैक किया जा रहा है। And the war is just getting bigger and bigger. मुझे ऑनेस्टली मैं बता रहा हूँ, मुझे उम्मीद थी नहीं कि इतने सारे कंट्रीज यहाँ पे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इन्वॉल्व हो जाएंगे। ऐसे लग रहा है कि एक ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट लगातार बिल्ड की जा रही है। और फाइनली यहाँ पे मैं आपसे पूछूंगा एक क्वेश्चन। इस क्वेश्चन से रिलेटेड मैंने रिसेंटली एक वीडियो करी है अपलोड। यहाँ पे आपको बताना है कि हाल ही में इनमें से किस कंट्री ने इंडियंस को एक स्पेशल प्रिविलेज दी है कि आप जा सकते हैं इस कंट्री में बिना वीज़ा के। वीज़ा की रिक्वायरमेंट खत्म कर दी गई है। यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शन, जापान, चाइना, यमन या थाईलैंड। इस पर पूरी वीडियो बनाई थी, हिंट नहीं दूंगा, कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर। जो लोग सही आंसर करेंगे कोशिश करूंगा कि उनकी कमेंट को हार्ट मिल जाए। और unacademy के देखिए ऑफर चल रहे हैं आज के समय। ये जो ऑफर्स हैं इनको आप यूज़ कर सकते हैं टू गेट discount. तो कमेंट सेक्शन में लिंक आपको मिल जाएंगे। आप यहाँ पर कोर्स ओपन करके you can use the code PD10 और आपको discount मिल जाएगा। और जो सेल्स टाइम टू टाइम आती रहती है इनका भी आप लाभ उठा पाएंगे। So this is the end of the video. Thanks for listening and as always may the gods watch over you.